चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर भी क्लिक करें ताकि आपको नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। जय संतोषी मां। दोस्तों, आपका स्वागत है। आइए जानते हैं आपकी राशियां आज क्या कहती हैं और आपका दिन कैसा रहेगा। आज के पंचांग के अनुसार 26 अक्टूबर 2024 दिन शनिवार, कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की दशमी तिथि है। मघा नामक नक्षत्र दिन में दस बजकर सोलह मिनट तक रहेगा। उसके बाद पूर्वा फाल्गुनी नक्षत्र की शुरुआत होगी। आज का राहुकाल यानी दिन का सबसे अशुभ समय सुबह नौ बजकर दो मिनट से लेकर दस बजकर अड़तालीस मिनट तक रहेगा। वहीं आज का अभिजीत मुहूर्त, जो दिन का सबसे शुभ समय माना जाता है, दोपहर ग्यारह बजकर चवालीस मिनट से लेकर बारह बजकर अट्ठाईस मिनट तक होगा। आज चंद्रमा सिंह राशि में स्थित होगा, जबकि सूर्य तुला राशि में रहेगा। आप अपने आप को विभिन्न दिशाओं में खींचा हुआ महसूस कर रहे हैं और यह समझ नहीं पा रहे हैं कि क्या करना चाहिए। अगर आप परेशानी को नजरअंदाज करते हैं तो यह और बढ़ सकती है, जिससे आपके लिए निर्णय लेना और भी कठिन हो जाएगा। आपको बेहद सावधानी से आगे बढ़ना होगा, क्योंकि आपकी निर्णय लेने की क्षमता भावनाओं से प्रभावित हो सकती है। यह और भी अन्य कारणों से प्रभावित हो सकता है। परिवार के साथ अच्छा समय बिताएं, जैसे कि एक साथ भोजन करना। उन चिंताओं को साझा करें जो आप अपने से छोटे सदस्यों के लिए महसूस कर रहे हैं। आर्थिक मामलों पर ध्यान देना महत्वपूर्ण है, इसलिए अभी अधिक खर्च करने से बचें। आज का समय कैसे बिताना है, यह पूरी तरह से आपके हाथ में है। आप अपने दोस्तों के साथ समय बिता सकते हैं और कुछ लोग अपने दोस्तों की भलाई के लिए काम करेंगे। दोस्तों के साथ मिलकर काम करने से आपको सफलता प्राप्त होगी। अगर आप दुनिया में बदलाव देखना चाहते हैं तो सबसे पहले खुद को बदलें। इस राशि के लोगों के लिए दिन धूप छांव के मिश्रण की तरह रहेगा। आपको संतान पक्ष से कोई शुभ समाचार सुनने को मिल सकता है और आज आप घर के लिए कुछ भौतिक वस्तुओं की खरीदारी कर सकते हैं। लेकिन आज कार्यक्षेत्र में आपको विरोधियों और प्रतिस्पर्धा का सामना करना पड़ सकता है। व्यवसाय के मामलों में आप अपनी बुद्धि और कौशल से सफलता हासिल कर सकते हैं। आपको किसी पुरानी परिचित से भी लाभ मिलने की संभावना है। इस राशि के विद्यार्थियों को शिक्षा के क्षेत्र में कुछ समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। सलाह दी जाती है कि आप आर्थिक मामलों में बजट का ध्यान रखते हुए कार्य करें। आज का दिन आपके लिए सकारात्मक परिणाम लेकर आएगा, लेकिन आपको किसी कार्य में जल्दबाजी नहीं दिखानी चाहिए। सामाजिक क्षेत्रों में काम कर रहे लोगों को अपने कार्यों में अधिक मेहनत करनी होगी। आपकी छवि और निखरेगी, लेकिन परिवार के किसी सदस्य से आपको कोई निराशाजनक सूचना सुनने को मिल सकती है।
आप अपनी सोच के अनुसार कार्यों को आसानी से पूरा कर पाएंगे। परिवार के किसी सदस्य की सेहत में गिरावट आने से आप परेशान रह सकते हैं। कुछ नई उपलब्धियां आपके हाथ में आएंगी और कोई लंबित कार्य भी हल होगा। महिलाएं अपने क्षेत्र में काफी सक्रिय रहेंगी और संतान की विदेश जाने संबंधी प्रक्रियाएं भी शुरू हो जाएंगी। परिवार के सदस्यों के साथ ऑनलाइन शॉपिंग में समय बिताना भी संभव है। वर्तमान स्थिति में किए गए निवेश से आपके जीवन में सकारात्मक बदलाव आएंगे। बदलाव सकारात्मक होंगे और परिवार से मिल रहे सहयोग के कारण आपका अकेलापन दूर होगा। आपके व्यक्तिगत जीवन में सुधार आएगा और किसी भी कठिनाई से आपने जो सीखा है वह आपके लिए फायदेमंद साबित होगा। वर्तमान में जो बातें आपकी अपेक्षाओं के अनुसार हो रही हैं उनका आनंद लें। कार्यक्षेत्र में आपको अपेक्षा के अनुसार जिम्मेदारियां मिलेंगी, जिससे आप अपने काम में ध्यान केंद्रित कर पाएंगे। विवाह से संबंधित निर्णय लेने में आप सक्षम महसूस करेंगे। सावधानी बरतें, क्योंकि कोई छोटी सी गलती भी आपको दूसरों के सामने शर्मिंदा कर सकती है। कुछ समय एकांत में या आध्यात्मिक स्थल पर बिताना जरूर करें, इससे आपको मानसिक सुकून मिलेगा। युवाओं के लिए किसी उपलब्धि मिलने पर समय का सही उपयोग करना आवश्यक है। अब बात करते हैं लव लाइफ की। परिवार में आपसी सामंजस्य बनाए रखें, जिससे सुख शांति बनी रहे। विपरीत लिंगी मित्रों के साथ व्यवहार करते समय मर्यादा का ध्यान रखना बहुत जरूरी है। ग्रहों की स्थिति इस बात की ओर इशारा करती है कि आपके रास्ते में कोई बड़ी बाधा आ सकती है, जो आपकी लव लाइफ और करियर दोनों को प्रभावित कर सकती है। इस समय यह महत्वपूर्ण है कि आप अपने पार्टनर की बातों और शब्दों पर भावनात्मक प्रतिक्रिया न दें। इसके बजाय उनकी हर भावनाओं को निष्पक्षता से समझने की कोशिश करें। इससे आपको सही निर्णय लेने में मदद मिलेगी। किसी रोमांटिक यात्रा को परिवार में परेशानियों के कारण रद्द करना पड़ सकता है। इससे आपके रिश्ते में खटास आ सकती है, लेकिन अपने प्रिय को मनाने के लिए कुछ खास करें और खुशियों को वापस लाएं। भाई बहन आपके दिन को और भी रोचक बना देंगे। अपनी प्रतिभा और कौशल के जरिए आज आप अपने दोस्तों के लिए भाग्यशाली साबित होंगे और उन्हें आकर्षित करेंगे। आपका पार्टनर भी आज पूरे जोश में है, जो आपके लिए इस दिन को यादगार बना देगा। याद रखें, एक साथी होना शुरुआत में साथ रहने और आगे बढ़ने का प्रतीक है और मिलकर हर काम करना सफलता का संकेत है। अब करियर की बात करते हैं। आप अपनी प्राथमिकताओं को अच्छी तरह समझते हैं और कार्यस्थल में चुनौतियों का सामना करने के लिए तैयार हैं। काम में कोई फैसला लेने से पहले काउंसलर की राय लेना सुनिश्चित करें।
आज अपने धन, निधि और कीमती सामान का ध्यान रखें, क्योंकि आपकी गृह स्थिति बड़े नुकसान की ओर इशारा कर रही है। आज दुष्टों को प्यार करना और उनसे प्यार पाना आपके जीवन को एक नया अर्थ देगा। अपने समय का सदुपयोग कैसे करना है, यह पूरी तरह से आपके ऊपर निर्भर करता है। अपने दोस्तों और करीबी लोगों का साथ पाकर आप भाग्यशाली महसूस करेंगे। लोगों के साथ रहना अच्छी किस्मत का संकेत है, लेकिन मिलकर काम करना सच्चे विजेता की पहचान है। जैसे जैसे दिन आगे बढ़ेगा, यह और भी बेहतर होता जाएगा। आपने पिछले कुछ दिनों में जो निराशा का अनुभव किया है, उसका अंत होगा और आप आशावादिता की ताजगी में सांस ले सकेंगे। आपके वरिष्ठ अधिकारी आपकी क्षमता के अनुसार कठिन मुद्दों से निपटने के लिए आपको पुरस्कृत कर सकते हैं। इस समय आप किसी भी बिंदु पर अपने प्रबंधन से लेकर अपने अधीनस्थ अधिकारियों तक अपनी राय या विचार व्यक्त कर सकती हैं और इसके लिए यह समय उपयुक्त है। व्यावसायिक दृष्टि से यह समय बहुत अच्छा है। रुके हुए काम अब गति पकड़ेंगे। प्रचार प्रसार को और अधिक बढ़ाने का प्रयास करें। किसी भी असमंजस की स्थिति में वरिष्ठ लोगों की सलाह लेना उचित रहेगा। नौकरी पेशा व्यक्ति भी अपने स्थानांतरण संबंधित कार्यों के लिए उच्च अधिकारियों से विचार विमर्श करें। अब बात करते हैं सेहत की। आज कुछ लक्षण स्पष्ट रूप से दिखेंगे जिससे आपको काफी परेशानी हो सकती है, लेकिन आप इन्हें खुद ही संभाल लेंगे। दिखाई दे रहे लक्षणों को समझने की कोशिश करें। इससे आपको बीमारी की जड़ तक पहुंचने और उसका सही पता लगाने में मदद मिलेगी। संक्रमण को दूर करने के तरीकों पर काम करें और इससे आपकी कई बीमारियां भी स्वतः ही दूर हो जाएंगी। यदि आप बीमा से संबंधित कोई फैसला लेने की सोच रहे हैं तो आज का दिन इसके लिए अनुकूल है। यदि आप रियल एस्टेट में निवेश करने की योजना बना रहे हैं तो यह समय आपके लिए शुभ संकेत है। इसके साथ ही ऑनलाइन शिक्षा में कोई नया कोर्स शुरू करना आपके लिए अत्यंत फायदेमंद साबित हो सकता है। यदि आप क्रेडिट कार्ड से जुड़ी किसी नई स्कीम का लाभ उठाना चाहते हैं तो आज का दिन आपके लिए उपयुक्त रहेगा। सॉफ्टवेयर सेवाओं, सास में निवेश या नई तकनीक अपनाने के लिए भी आज का समय आपकी राशि के अनुसार शुभ है। यदि आपको किसी प्रकार के लोन की आवश्यकता है तो आज इस दिशा में कदम उठाना सही रहेगा, खासकर होम लोन के लिए। आज का दिन इस मामले में बहुत अच्छा माना जा रहा है। अगर आप क्रिप्टोकरेंसी में निवेश करने का विचार कर रहे हैं तो आज का राशिफल आपको संकेत दे रहा है कि यह समय इस दिशा में आगे बढ़ने का हो सकता है। यदि आपके पास कोई कानूनी मामला है या आपको कानूनी सलाह की आवश्यकता है तो आज का दिन आपकी राशि के अनुसार इसके लिए उपयुक्त है।
बिजनेस कंसल्टिंग से जुड़े लोग आज नए क्लाइंट या प्रोजेक्ट से मिलने की योजना बना सकते हैं, क्योंकि यह उनके लिए लाभदायक रहेगा। इसके अलावा यदि आप इन्वेस्टमेंट बैंकिंग में निवेश करने का सोच रहे हैं तो आज आपकी राशि के अनुसार यह समय सही है। यदि आप वेब होस्टिंग या किसी नए ऑनलाइन व्यवसाय को शुरू करने की योजना बना रहे हैं तो आज का दिन आपकी राशि के अनुसार बहुत शुभ रहेगा। स्वास्थ्य के क्षेत्र में आप आज अपनी सेहत और वेलनेस पर ध्यान केंद्रित करते हुए कोई नया स्वास्थ्य रूटीन अपना सकते हैं जो भविष्य में आपके लिए लाभकारी साबित होगा। अकाउंटिंग सेवाओं में काम कर रहे जातकों के लिए आज का दिन वित्तीय उन्नति का संकेत दे रहा है। यदि आप लग्जरी उत्पादों में निवेश करने की सोच रहे हैं तो यह दिन आपके लिए अत्यंत शुभ साबित होगा। ऑटोमोटिव क्षेत्र से जुड़े लोग आज नया वाहन खरीदने की योजना बना सकते हैं, क्योंकि यह समय उनके लिए अनुकूल है। स्टॉक ट्रेडिंग में हाथ आजमाने वाले लोग आज कोई नया निवेश कर सकते हैं जो भविष्य में उन्हें अच्छा लाभ देगा। व्यक्तिगत आर्थिक स्थिति को सुधारने के लिए आज का दिन आपके लिए महत्वपूर्ण हो सकता है, खासकर व्यक्तिगत वित्त को सही तरीके से प्रबंधित करने के लिए। ई कॉमर्स से जुड़े जातकों के लिए आज नई योजनाओं को लागू करने का उपयुक्त समय है। यदि आप फिटनेस और वजन घटाने का कोई लक्ष्य निर्धारित कर रहे हैं तो आज से इसे शुरू करना आपके लिए शुभ रहेगा। आज का उपाय, आज आप शनिदेव की पूजा करें और उनके चरणों में सरसों का तेल, काला तिल और काली उड़द अर्पित करें। इससे शनि दोष शांत होता है और जीवन में आने वाली रुकावटें दूर होती हैं। जीवन में हमेशा सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ें। आपका दिन शुभ हो।